नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News 21 में। मैं हूं आपके साथ हर्षदा। अब खबरें अन्य राज्य। Congress प्रदेश अध्यक्ष Deepak Baij ने धान खरीदी और कानून व्यवस्था को लेकर सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सरकार ने 15 नवंबर से धान खरीदी का निर्णय लिया, जबकि फसल पहले ही तैयार हो चुकी है और कटाई भी चल रही है। उन्होंने सवाल उठाया कि जब किसानों का रजिस्ट्रेशन और पैदावार बढ़ा है तो धान खरीदी की अवधि कम क्यों की जा रही है। Deepak Baij ने कहा कि केंद्र सरकार ने समर्थन मूल्य एक सौ सत्रह रुपए बढ़ाया है और राज्य सरकार ने इकतीस सौ रुपए में धान खरीदी का वादा किया। इस आधार पर धान तीन हजार दो सौ सत्रह रुपए प्रति क्विंटल में खरीदा जाना चाहिए। साथ ही उन्होंने मांग की है कि किसानों को दीपावली से पहले चौथी किस्त दी जाए। इस घटना पर यह भी कहा गया कि अगर प्रशासन ने स्पष्ट रूप से आत्महत्या को हत्या बताकर दोषियों पर कार्रवाई की होती तो दूसरा घर नहीं जलता और निर्दोषों की गिरफ्तारी भी नहीं होती। कानून व्यवस्था पर उन्होंने कहा कि सरकार अब लाचार और पंगु हो चुकी है। न केवल लोगों की जान माल की सुरक्षा खतरे में है, बल्कि उनकी जेबें भी सुरक्षित अब नहीं है। Raipur से खुशबू ठाकरे की रिपोर्ट।
जो प्रतिवर्ष सरकार धान खरीदी करती है, आखिर सरकार की नीयत क्या है जो 15 नवंबर से धान खरीदी करने का निर्णय सरकार ने लिया है, जबकि फसल हो चुकी है, फसल कट रही है और किसान 1 नवंबर से ही धान बेचना चाह रहे हैं। और जबकि इस समय कि किसानों का पंजीयन भी बढ़ा है, पैदावार भी ज़्यादा हुआ है और रकबा भी बढ़ी है, और इसके बाद भी धान खरीदी की अवधि कम करना, आखिर सरकार क्यों ऐसा निर्णय ले रही है? क्या सरकार की नीयत में खोट नहीं है? जिस तरह से छत्तीसगढ़ में Congress की सरकार थी, Congress की सरकार में निर्णय लिया गया था कि 2500 रुपए के में समर्थन मूल्य में धान खरीदी होगा और 2500 रुपए में धान खरीदी किए पूरी 5 साल। और केंद्र सरकार ने जो अपना समर्थन मूल्य बढ़ाए, अतिरिक्त उस समर्थन मूल्य को जोड़ते हुए 2640 रुपए में धान खरीदी Congress की सरकार ने की। लेकिन इस सरकार से हम पूछते हैं कि आपने इकतीस सौ रुपए में धान खरीदी करने का वादा किया था किसानों से, और इस समय केंद्र सरकार ने 117 रुपए अतिरिक्त समर्थन मूल्य पूरी देश के लिए बढ़ाया है। क्या इकतीस सौ रुपए प्लस एक सौ सत्रह रुपए मतलब बत्तीस सौ सत्रह रुपए में सरकार को धान खरीदना चाहिए किसानों का? क्या एक सत्रह, क्या बत्तीस सौ सत्रह रुपए में इस वर्ष किसानों का धान खरीदेगी सरकार? और जिस तरह से हमारी सरकार में राजीव गांधी किसान न्याय योजना के माध्यम से जो किसानों को उनकी पैदावार की, उनकी फसल की चौथी किस्त देना था, लेकिन ये सरकार बनने के बाद वो चौथी किस्त सरकार नहीं दे रही है। हम मांग करते हैं कि चौथी किस्त सामने दीपावली भी है, किसानों को त्योहारी सीजन है, उनको राहत मिलेगा, मदद मिलेगा, इसलिए सरकार को पिछले हमारी सरकार की जो शेष चौथी किस्त किसानों को देना था वो।